हाय गाइस, आज हम Indian Express के सेकेंड जुलाई के एडिशन को थोड़ा सा डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे। आ, इसमें क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, कौन सी न्यूज़ हमें पढ़नी है, कौन सी न्यूज़ नहीं पढ़नी है, ठीक है। तो इस पर आज हम स्टार्ट करते हैं। अच्छा, स्टार्ट करने से पहले मैं सभी आप लोगों को बताना चाहता हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट्स का डाउट आ रहा है हमारी प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज़ और मेंस की टेस्ट सीरीज़ को लेके। तो मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि जो हमारी प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज़ है उसके दो बैचेस हम ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं, ठीक है। और हमारा जो तीसरा बैच है वो सेवेंथ जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। आप इसको ऑनलाइन offline दोनों तरीके से सॉल्व कर सकते हो। इस पूरे प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज़ में हम बेसिकली आपको ट्वेंटी टेस्ट प्रोवाइड करेंगे, जिसमें हर एक टेस्ट में सौ क्वेश्चन होंगे, ठीक है। और हर एक सब्जेक्ट में इकोनॉमी के हमारे पाँच टेस्ट होंगे, ज्योग्राफी एंड एनवायरनमेंट के पाँच टेस्ट हैं, और सभी हिस्ट्री में के भी पाँच टेस्ट हैं, और आपके इंडियन पॉलिटी के भी पाँच टेस्ट हैं। और सभी टेस्ट में सौ सौ क्वेश्चन हमारे प्रिपेयर करे गए हैं। ये जो टेस्ट प्रिपेयर करे गए हैं इसमें हमने कॉम्प्रीहेंसिवली क्वेश्चंस को कवर करा है ताकि आपके सारे टॉपिक्स कवर हो जाएं, ठीक है। और ये टेस्ट सीरीज़ ऑलरेडी हमारे दो बैच फुल हो चुके हैं, तीसरे बैच सात जुलाई से स्टार्ट है। तो किसी को कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। इसी के साथ हमारी मेंस टेस्ट सीरीज़ भी है, ठीक है, जो, जिसमें हम लगभग चौबीस, जिसमें हम चौबीस टेस्ट लेंगे आप लोगों के, ठीक है। आप उसको इजीली प्रैक्टिस कर सकते हो। यूपी पीसीएस 2019 जो मेंस दे रहे हैं उनके लिए टेस्ट सीरीज़ अलग है, और जितनी भी टेस्ट सीरीज़ है ये इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में आपके लिए अवेलेबल हैं। आज की जो हमारी सबसे पहली न्यूज़ है उसमें हम बात करेंगे अगेन चाइना इशू, राइट। हम हमें पता है कि आज से दो दिन पहले इंडिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने चाइना की लगभग 59 ऐप्स को बैन कर दिया था, क्योंकि जो मेन रीज़न था, मेन रीज़न यही था इसमें कि चाइनीज़ लॉ के अकॉर्डिंग जितनी भी चाइनीज़ कंपनी है जो चाइनीज़ से चाइनीज़ से संबंध रखती हैं, जो चाइना में ओरिजिन है जिनका, या जिनका चाइनीज़ इन्वेस्टर है, या जो चाइनीज़ ऑनर है जिसका, उन सबको चाइनीज़ इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के साथ अपना अपना डेटा शेयर करना पड़ेगा, चाहे वो किसी भी कंट्री में ऑपरेट करती हों, ठीक है। हमने इस पे पहले ही बात कर ली थी। ये मेन कॉज है, आपको मेन कॉज ये लिखना है एग्जाम में, ये मत लिख के आना कि गलवान वैली में हुए फेस ऑफ के कारण जिसमें बीस सोल्जर्स हमारे मारे गए उस कारण से इंडिया ने चाइना की ऐप को बैन कर दिया। नहीं, कारण ये नहीं है, कारण वो चाइनीज़ लॉ है, ठीक है। अब उसके बाद आ, ये जो नितिन गडकरी है हमारी मिनिस्टर, इन्होंने डिसाइड करा है आ, जैसे कि Chinese companies to participate in highway projects including those through joint ventures and also not allow Chinese investors in MSMEs, ठीक है। इसमें ये फैसला लिया गया है सरकार के द्वारा कि हम चाइनीज़ जो चाइनीज़ कंपनीज़ हैं, जो चाइनीज़ फर्म्स हैं, उनको जो हाईवे प्रोजेक्ट्स की जो बिडिंग होती है उसमें पार्टिसिपेट परमिशन नहीं मिलेगी, चाहे वो किसी जॉइंट वेंचर के थ्रू भी आए। जॉइंट वेंचर होता है मतलब कि चाइना की किसी कंपनी ने इंडिया की किसी कंपनी के साथ मिलके बिडिंग करी है कि हम दोनों मिलके इस प्रोजेक्ट पे काम करेंगे। यदि ऐसा होता है, यदि कोई भी कंपनी बिडिंग के लिए आती है और उसमें चाइनीज़ कंपनी का हिस्सा होता है, चाहे कितना भी हो, तो उसको परमिशन नहीं मिलेगी, वो हमारे हाईवे प्रोजेक्ट्स में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है। इसी के साथ साथ चाइनीज़ इन्वेस्टर्स को अब एमएसएमईज में इन्वेस्ट करने का अलाउ नहीं, परमिशन नहीं मिलेगी। ठीक है, ये डिसीजन लिया गया है इंडिया के द्वारा। ठीक है, देन इसमें हम सेकंड पेज पे आते हैं। सेकंड पेज पे भी इसमें कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, जैसे Chinese investor would not be allowed for upgradation of technology, research, consultancy and other works. We will encourage foreign investment and joint ventures in MSMEs, but in case of Chinese we will not entertain them. मतलब ऐसा नहीं है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट ख़त्म कर दिया, फॉरेन इन्वेस्टमेंट 100% वो प्रमोट करेंगे, पर चाइनीज़ इन्वेस्टर्स को अलाउ नहीं होगा इन सभी सेक्टर्स के अंदर। ठीक है, इससे पहले हमने पता है कि government of, department of telecommunication ने बीएसएनएल और एमटीएनएल जो अपना फोर जी नेटवर्क, अ, बढ़-, बढ़ाना चाह रहे हैं या फोर जी नेटवर्क इंस्टॉल करना चाह रहे हैं, उसके लिए जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स लगेंगे, अब उनको बोला है कि आप हुआई और जेड टी ई से जो चाइनीज़ मेजर फर्म्स हैं उनसे आप, अ, इंस्ट्रूमेंट्स नहीं खरीदेंगे। ठीक है, ये हमने पहली बात कर ली है। ठीक है, then, uh, it is a part of government's coercive diplomacy to send a strong signal and message to Beijing that it can not be business as usual. Basically ये कारण तो है ही, uh, जो चाइनीज़ की ऐप्स हैं, ठीक है, जो चाइना की ऐप्स हैं और जो ये चाइनीज़ इन्वेस्टर्स का अलाउ नहीं किया जा रहा है। ठीक है, देखो एक चाइना का वो लॉ तो एक कंसर्न है, इसके अलावा ये भी एक कंसर्न है कि चाइ-, इंडिया एक स्ट्रॉन्ग मैसेज चाइना को देना चाह रहा है कि जैसा अभी तक हमारे बीच में व्यापार चल रहा था अब वो व्यापार वैसा नहीं चलेगा। अब इंडिया एक अंडरडॉग कंट्री की तरह ट्रीट नहीं होगी, चाहे आपकी इकोनॉमी कितनी भी बड़ी हो, इंडिया एक सॉवरेन कंट्री है, इंडिया अपना फैसला खुद करेगी अब। ठीक है, ये एक मैसेज चाइना को देना चाह रही है। ठीक है, then DPIIT, department of promotion of industry and internal trade, जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स का एक डिपार्टमेंट है, इसने मैंडेटरी बना दिया है कि जो एफडीआई है from neighbouring countries to take prior government approval. ठीक है, ये लगभग हमारा अप्रैल के आसपास ये डिसीजन लिया गया था कि नेबरिंग कंट्रीज से जितना भी एफडीआई आएगा उससे उसको अभी गवर्नमेंट से परमिशन लेके ही अलाउ किया जाएगा। ठीक है, ये, ये अगेन चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट के चाइनीज़ इन्वेस्टर, इन्वेस्टर्स को टारगेट करता है। ठीक है, देन उसके बाद इन्होंने लिया है कि अकॉर्डिंग टू गडकरी, जो हमारे नितिन गडकरी जो हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं, उन्होंने a policy will be out soon एक नई पॉलिसी लेके आएँगे जिसमें चाइनीज़ फर्म्स को वो बैन करेंगे and relaxing norms for Indian companies to expand their eligibility criteria for participation in highway projects. ठीक है, ये सारे पॉइंट्स आपको मेंस में लिखना है कि इंडिया ने चाइना को रिस्पॉन्स कैसे दिया है। बेसिकली इसमें नितिन गडकरी ने बोला है कि जितने भी हाईवे प्रोजेक्ट्स हैं हम उसके लिए एक नई पॉलिसी जल्दी से जल्दी लेके आएँगे जिसके तहत हम चाइनीज़ कंपनीज़ को बैन करेंगे ताकि वो हमारे इंडिया के हाईवे प्रोजेक्ट्स में पार्टिसिपेट ना कर पाए, और जितने भी हमारी डोमेस्टिक डोमेस्टिक कंपनीज़ हैं या घरेलू कंपनीज़ हैं हम उनको पार्टिसिपेट करने के लिए अलाउ करेंगे। ठीक है, अब देखो चैलेंज क्या है कि हमने बोल तो दिया हम चाइनीज़ को बैन करेंगे, बट बहुत सारी प्राइवेट कंपनीज़ ने बोला है कि जो चाइनीज़ कंपनीज़ थी उनसे हमें जो इंस्ट्रूमेंट्स मिल रहे थे वो लगभग यूरोपियन कंपनीज़ और जो दूसरी कंपनीज़ हैं उनसे 25 से 30% सस्ते में हमको मिलता था। मतलब जो उनकी कॉस्ट है वो 25 से 30% कम रहती है बाकी कंपनीज़ के द्वारा। तो इसी कारण उन कम, उन कंपनीज़ ने जैसे एयरटेल, वोडाफोन, इन कंपनीज़ ने इशू रेस करा है कि यदि आप इनको बैन करते हो तो हमारा कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगा। ठीक है, और एक इंडस्ट्री एस्टिमेट के द्वारा ये भी ये भी रिपोर्ट आई है जिसके तहत चाइनीज़ टेलीकॉम जो वेंडर्स हैं, जो चाइनीज़ कंपनीज़ हैं जो हमें को टेलीकॉम इक्विपमेंट्स प्रोवाइड करते हैं। टेलीकॉम इक्विपमेंट्स मतलब जो आपके जो बैक एंड सपोर्ट में लगाए जाते हैं, जैसे ईथरनेट हो गया आपका, या फिर या आपका ब्रॉडबैंड हो गया, ब्रॉडबैंड डिवाइसेस जो होते हैं। ठीक है, इसमें दे दीज चाइनीज़ कंपनीज़ का लगभग हमारी जो पूरे टेलीकम्युनिकेशन है भारत का उसमें 25% का हिस्सा है। ठीक है, पच्चीस percent share in total of बारह हज़ार crore domestic market. Domestic market जो बारह हज़ार करोड़ का उसमें पच्चीस परसेंट शेयर हमारा चाइनीज़ कंपनीज़ का है। ठीक है, देन ये आपने बात कर ली है इसमें। ठीक, देन उसके बाद हमारे पास दूसरी न्यूज़ है। ये सारी न्यूज़ आपको वहाँ लिखनी है जहाँ पे आप ये मेंशन करोगे कि इंडिया ने चाइना को कैसे रिस्पॉन्ड करा है। ठीक है, देन ये आपकी एल ए सी स्टेलमेट पे जो एल ए सी में चल रहा है, एल ए सी में मेनली इशू ये चल रहा है आपका कि अभी तक अभी तक कोई भी सॉल्यूशन नहीं निकला है। बेसिकली जो चाइना है वो पेंगोंग सो पे बात ही मानने को तैयार ही नहीं है, इनफैक्ट बात ही नहीं करने को तैयार है, इस वजह से वहाँ कोई भी सॉल्यूशन नहीं निकल रहा है। ठीक है, इसमें एक इंपॉर्टेंट डेफिनेशन ये है, इस डेफिनेशन को मैं पहले भी समझा चुका हूँ कि डिसएंगेजमेंट और डी एस्केलेशन में क्या डिफरेंस होता है। डिसएंगेजमेंट मतलब होता है the process in which troops of, यानी जो दोनों साइड की आर्मी है वो अपने अपने पुराने स्थान पे वापस जाएँगी। ठीक है, आ, मतलब pull back from stand off position और situations of close proximity thereby ending face off. मतलब जो आपस में एक दूसरे के सामने लड़ने के लिए खड़ी हैं वो वो सब अपने अपने पुराने स्थान पे वापस जाएँगी ताकि ये जो फेस ऑफ चल रहा है इसको ख़त्म किया जाए। ये होता है डिसएंगेजमेंट। डी एस्केलेशन होता है it refers to both sides bringing down enhanced troop levels to more normal levels thereby reducing risk of the conflict. ठीक है, इसका मतलब है आपका कि दोनों साइड अपने अपने आर्मी को अपने अपने आर्मी को नॉर्मल लेवल्स पे लेके आएंगी, नॉर्मल लेवल्स, नॉर्मल लेवल पे लेके आएंगी, नॉर्मल लेवल पे लेके आएंगी, ताकि इन दोनों के बीच में जितना भी कन्फ्लिक्ट चल रहा है वो रिड्यूस कर सकें या ख़त्म कर सकें, ठीक है। Then Pangong and Depsang, ये मेन एरिया है जो अभी फ्लाइटली जिनके ऊपर अभी कोई भी डिसीजन ले नहीं पा रहे हैं, चाइनीज़ इन पर बात करने को तैयार नहीं है, इस वजह से ये हमारा इशू अभी तक चल रहा है, ठीक है। Then ये हमारे पास और क्या न्यूज़ है आज के आज के उसमें हमारी। Then yes, ये वाली न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है जिसमें हमने कल भी बात करी थी कि यूएस ने चाइना की दो मेजर कंपनीज हुआई और ZTE को एक नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट डिक्लेयर कर दिया है, जिसका फ़र्क हमारे इंडिया पे भी पड़ सकता है, क्योंकि इंडिया को अभी 5G trials के लिए एक ऑक्शन करना है जिसमें बिडिंग करनी है, जिसमें वो इन कंपनीज़ को इनवाइट करेंगे कि कौन कितने में हमारा 5G network तैयार कर सकता है। तो उसमें हुआई और ZTE भी पास पार्टिसिपेट करते हैं, बट अब इंडिया शायद उनको पार्टिसिपेट करने से रोक ले, क्योंकि इंडिया यूएस का एक इम्पॉर्टेंट एलाय है, एक इम्पॉर्टेंट सहभागी है उनका, ठीक है। तो वो एलाय, तो यूएस ने जो कंसर्न रेस करा है वो शायद उस पर भी अमल करेगा, ठीक है। ये इसमें दे रखा है। और इसमें सेकंड पेज पे भी कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। बेसिकली इसमें इस पूरी न्यूज़ में क्या है आपका कि बाकी कंट्रीज़ ने चाइना की जो एक्टिविटीज़ हुई हैं साउथ चाइना सी में या फिर भारत के लद्दाख में, उन सब के इन बाकी कंट्रीज़ ने कैसे हमारा रिस्पॉन्ड किया है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है मेंस के एग्जाम के लिए, इसको ध्यान से देख लो। ऑस्ट्रेलिया ने अपना एक डिफेंस स्ट्रेटेजिक अपडेट निकाला है 2020 में, ठीक है, जिसमें उसने बोला है कि टेन ईयर डिफेंस प्लान तैयार करा है which includes for the first time land, sea, air based long range and hypersonic strike missiles, ठीक है। तो उसने बेसिकली जो चाइना की एक्टिविटी है ना, अपने जो डिफेंस स्ट्रेटेजिक अपडेट निकाला है बेसिकली, ठीक है, ये प्रीलिम्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ठीक है, डिफेंस स्ट्रेटेजिक अपडेट कौन सी कंट्री निकालती है, तो ये ऑस्ट्रेलिया निकालती है। इसने इसमें इंडिया चाइना स्टा, स्टा, स्टैंड ऑफ को भी काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट किया है, ठीक है। Then उसके बाद यहाँ पे आ जाओ, जापान ने भी चाइना को काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से रिएक्ट करा है, specially on the issue of Hong Kong. Hong Kong में हमें पता है चाइना एक नया लॉ लेके आया है, नेशनल सिक्योरिटी लॉ, जिसके तहत क्या है कि यदि कोई भी, चलो इस पर भी हम आगे बात करेंगे, आगे, आगे न्यूज़ है आगे, ठीक है। China on the issue of Hong Kong after Beijing report sweeping national security law that Tokyo said would shake international faith in the one country two system principle, ठीक है। जापान ने ये बोला है कि चाइना ने ये वाला लॉ पास करके पूरे इंटरनेशनल जितनी भी अंतर्राष्ट्रीय कम, आ, दे, आ, ये हैं देश, ठीक है, उनके ऊपर से जो अभी तक इन देशों का भरोसा था वन कंट्री टू सिस्टम के ऊपर, उसको उन्होंने वो भरोसा हटा दिया है। वन कंट्री टू सिस्टम मतलब होता है कि वो पार्ट, वो जैसे हांगकांग है, ठीक है, वन कंट्री एक ही है चाइना, बट वो दो पार्ट की तरह ट्रीट होंगे कि चाइना एक अलग पार्ट है, हांगकांग एक अलग पार्ट है, बट वो रहेंगे चाइना का पार्ट ही। मतलब कहने का मतलब है चाइना की सरकार अलग रहेगी, हांगकांग एक ऑटोनॉमस रीजन रहेगा, उसकी सरकार अलग रहेगी, उसके रूल्स अलग रहेंगे, सब कुछ उसका अलग रहेगा, ठीक है, बट वो चाइना का हिस्सा माना जाएगा, ठीक है। आ, मतलब बेसिकली सॉवरन नहीं होगा, वो सॉवरन नहीं होगा, मतलब अब हांगकांग आप देखोगे कोई एज अ कंट्री रिप्रेजेंट नहीं होता है कहीं भी यूनाइटेड नेशन में या किसी भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन में, पर उसके जो अपने उसके जो रूल्स हैं वो रूल्स अलग हैं। चाइनीज़ गवर्नमेंट के रूल्स वहाँ पे लागू नहीं होते हैं। पर इस बार चाइना ने क्या करा है, चाइना ने जो लॉ निकाला है उस लॉ को उसने अपने लॉ को, जो चाइना का जो मेन लैंड लॉ है जो हांगकांग पे कभी भी अप्लाई नहीं किया गया, अब उसने वो हांगकांग पे भी अप्लाई कर दिया है, ठीक है। बेसिकली हांगकांग को उसने अपना हिस्सा बना लिया है और जो वन कंट्री टू सिस्टम था उसके ऊपर क्वेश्चन रेज कर दिया है, ठीक है। Then Japan and China are also locked in a war of words, मतलब इन दोनों की साउथ चाइना सी में जो दो आइलैंड्स हैं, सेनकाकू आइलैंड और दियायू आइलैंड्स के नाम के ऊपर भी कन्फ्लिक्ट चल रहा है। चाइना उसे अपना हिस्सा बताती है और उसका नाम उसने सेनकाकू आइलैंड्स लिख रखा है, रख रखा है, और जापान उसको दियायू आइलैंड्स बोलता है, ठीक है, दियायू आइलैंड्स बोलता है और उसको अपना हिस्सा बताता है। उसके बाद इंडिया और जापान ने एक गुडविल ट्रेनिंग भी करी है इंडियन ओशन में अभी रिसेंटली, ठीक है, ये प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है। गुडविल ट्रेनिंग किन दो कंट्री के बीच में हुई है। देन आपका ये आपको हम बता ही चुके हैं कि नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट डिक्लेयर कर दिया यूएस ने, right. Then it is then yes US ने एज अ सिंबल अपने तीन एयर एयरक्राफ्ट कैरियर्स को साउथ चाइना सी में ट्रेनिंग कराई है। ये भी बहुत पहली बार हुआ है, बहुत कम देखने को मिलता है कि तीन अपने बड़े-बड़े शिप, अपने बड़े-बड़े नेवी के जहाज़ को जो, जो एयरक्राफ्ट कैरी करने में समर्थ हैं, उनको तीनों को एक साथ साउथ चाइना सी में ड्रिल कराया है, ठीक है, ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। देन यूरोप का क्या रिस्पॉन्स है, यूरोप का देखो यहाँ पे क्या रिस्पॉन्स है। Europe too is waking up to the China challenge with many leaders condemning Beijing's move to press ahead with its new security law in the Hong Kong. ठीक है। Then European Union recently announced a new scheme meant to fight back against China's use of state subsidies to give firms an unfair advantage. इसी के साथ साथ यूरोपियन यूनियन ने भी एक नया लॉ निकालने के लिए पेशकश करी है, जिसके तहत वो जो चाइनीज़ टेलीकॉम कंपनीज़ हैं जो काफ़ी कम रेट पे, यानी जो चाइन जिनको चाइनीज़ गवर्नमेंट से काफ़ी ज़्यादा सब्सिडी मिलती है इसलिए उनके प्रोडक्ट्स काफ़ी ज़्यादा सस्ते होते हैं, उनको अब आ, उनके ऊपर कुछ एक्शंस लेने की डिसाइड करेंगे। अब ये लॉ पास नहीं हुआ है, लॉ पास होगा अभी ये, ठीक है।
ये सारे आपको याद थोड़ा सा नोट्स में ऐड कर लेना कि कैसे कि कैसे कैसे चाइना के एक्शन के प्रति रिस्पॉन्स गया है, ठीक है। देन ये आपका powered by entry level Maruti Honda Spike से तो ऑब्वियसली होना ही था, इस पर हमने पहले ही बात करी कि लोग अब पब्लिक व्हीकल में पब्लिक व्हीकल में ट्रैवल करना प्रेफर नहीं करेंगे, इसलिए लोग अपनी छोटी छोटी गाड़ियाँ खरीद रहे हैं ताकि अपनी खुद की उनके पास एक प्राइवेट व्हीकल हो, ठीक है। देन यस, ये सिस्को कास्ट बियास पेपर टू में हमारा एक टॉपिक होता है आपका वल्नरेबल सेक्शन, जिसके तहत हम दलित्स वगैरह की भी बात करते हैं। तब वहाँ पे आप ये चीज़ कोट कर सकते हो कि जो हमारे दलित्स हैं वो यूएस में भी कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन को उनको फेस करना पड़ता है कि जो हमारे दलित्स लोग हैं उनको यूएस के अंदर भी कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन फेस करना पड़ता है। वहाँ पे आप ये एग्जांपल लिख दोगे और इसमें इसी न्यूज़ में सेकंड पेज पे एक इंपॉर्टेंट डेटा भी है, वो डेटा भी आप लिख दोगे कि जैसे सिविल राइट्स ग्रुप के अकॉर्डिंग 2018 में उन्होंने एक रिपोर्ट निकाली थी जिसके तहत उन्होंने बोला था कि 67% ऑफ दलित जिनको उन्होंने सर्वे करा है उन दलित्स को एक डिस्क्रिमिनेशन फेस करना पड़ा यूएस के अंदर, ठीक है। ये आप एग्जाम्पल कोट कर देना वल्नरेबल सेक्शन, या फिर कहीं भी यदि आप रिजर्वेशन के फेवर में बोलना चाहते हो, कहीं भी आपको अगर शो करना है कि हाँ S C and S T को या फिर दलित्स को, ओ बी सीज़ को रिजर्वेशन मिलना चाहिए, तो आप ये एग्जाम्पल वहाँ पे कोट कर सकते हो, ठीक है। देन uh, ये एक चाइना मार्केट, चाइना मार्केट मतलब बेसिकली क्या है, पटना का एक मार्केट है जहाँ पे चाइनीज़ आइटम सेल किए जाते हैं, ठीक है। तो इनका कहना ये है कि इस पूरी न्यूज़ में इनका कहना ये है, कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं, मैं हाईलाइट कर रहा हूँ इसको यहीं पे। आ, उनका कहना यह है कि हम चाइनीज़ बेचना तो बंद कर देंगे पर इसका हमें कोई ऑल्टरनेट तो मिले, क्योंकि चाइना से सस्ता सामान कहीं नहीं मिलता है, ठीक है। तो इसलिए आप पहले हमें ऑल्टरनेट दो और फिर हम उसके बाद ये चाइना चाइनीज़ सामान बेचना बंद कर देंगे, ठीक है। देन इसमें yes this India Israel relation के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है इसमें कि इंडिया इसराइल ने कैसे कोविड नाइन्टीन के समय पे अपनी एक सहभागिता से कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ाई लड़ी है। तो इसमें इस आर्टिकल में तो बेसिकली कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। आखिरी पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है जिसमें जिसमें इन्होंने बोला है कि हम एक कुछ नई टाइप की वैक्सीन लाना चाहते हैं जिसके तहत हम एनालाइज कर रहे हैं कि जो आ, कोविड पेशेंट हैं उसमें एक डिफरेंट टाइप की स्मेल आती है, एक डिफरेंट टाइप की बॉडी में से स्मेल आती है, तो हम उसको इस्तेमाल करके कोविड टेस्ट डेवलप करना चाह रहे हैं। दूसरा आ रहा है कि जो हमारे कोविड नाइन्टीन के पेशेंट है जो वो बोलते हैं तो जो उनकी वाइब्रेशन होती है बोलने के टाइम पे उसमें भी कुछ डिफरेंस आता है, तो हम इस टेक्नोलॉजी के बेसिस पे भी एक हमारा कोविड नाइन्टीन टेस्ट ला रहे हैं। तो इसको आप मेंस एग्जाम्स में भी कोट कर सकते हो कि हाँ ऐसा इंडिया इसराइल भी एक्सप्लोर कर रहा है, ठीक है।
देन उसके बाद हमारे पास ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं कि बेसिकली जो हमारा इंडिया इसराइल के साथ रिलेशन चलता है वो वाटर मैनेजमेंट यानी पानी का पानी से पानी को बचाने में या जो गंदा पानी दूषित पानी है उसको साफ़ करने में या सी वाटर को डीसेलाइन करने में, बेसिकली वाटर मैनेजमेंट में बहुत बड़ा रोल है इसराइल का। इसके साथ साथ एग्रीकल्चर में भी काफ़ी ज़्यादा रोल है, ठीक है। तो ये मैंने इसमें हाईलाइट कर दी है, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है इंडिया चाहे इंडिया इंडिया इसराइल के लिए, और इंडिया इसराइल हमेशा से हमारा काफ़ी अच्छा एग्ज़ाम के लिए पॉइंट टॉपिक रहा है, ठीक है। देन इसमें आप देख लेना, इसमें मतलब कुछ ऐसा समझाने का नहीं है कि India Israel prime minister Narendra Modi का जो 2024 का गोल है कि सबके घर में टैप वाटर पहुंचे, इसराइल उसमें काफ़ी ज़्यादा सहभागिता दिखा रहा है, ठीक है। वो by water use efficiency technology लाके डीसैलिनेशन, डीसैलिनेशन मतलब नमकीन पानी में से नमक हटा के उसको पा, उसको पीने योग्य बनाना उस पानी को। देन जो गंदा पानी है उसका treatment, then grey water reuse, pollution abatement, technology intervention, इन सब में हमारा इसराइल काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर रहा है। इसके अलावा इंडिया ने इसराइल ने इंडिया के साथ मिलके 28 सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाए हैं एग्रीकल्चर के लिए, जहाँ पे एग्रीकल्चर के लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट रिसर्च होती है, नई टेक्नोलॉजीज़ लाई जाती हैं, फिर उनको फार्मर्स को फार्मर्स के पास पहुँचाया जाता है। ऐसी ही एक India Indo Israel agriculture project भी चल रहा है, ठीक है। ये एक basically government to government level पे ऑपरेट करते हैं, ठीक है। इस प्रोजेक्ट के तहत क्रॉप डाइवर्सिटी मतलब फसल विभिन्नता लाया गया, फसल विभिन्नता पे इस पर रिसर्च हो रही है, ठीक है। देन उत्पादकता बढ़ाने पे रिसर्च हो रही है। देन वाटर यूज़, वाटर का अच्छे से इस्तेमाल करना, उस पर रिसर्च हो रही है, ठीक है। Then agriculture project has showed extreme promise in introducing village to cut cutting edge technologies, ठीक है। मतलब बेसिकली जो एडवांस टेक्नोलॉजीज़ है उनको गांव तक पहुंचाना, ठीक है। जैसे कि आप सैटेलाइट्स और ड्रोन्स के थ्रू मॉनिटर करते हो फसलों को, ठीक है, और कब उनको पानी चाहिए बेसिकली, मतलब पूरे टाइम पर आप पानी ऐसी खुला मत छोड़ दो कि जब आप पानी खुला छोड़ देते हो तो वहाँ पे क्या होता है, वाटर लॉगिंग हो जाती है। जब वाटर लॉगिंग होती है तो वहाँ पे सॉइल सेलाइन हो जाता है, ठीक है। जब सॉइल सेलाइन हो जाता है तो मिट्टी को नुकसान होता है। तो कटिंग टेक्नोलॉजीज़ क्या है कि अभी सैटेलाइट और ड्रोन्स के थ्रू आपका वाटर लेवल मैनेजमेंट को चेक करेंगे, और जब वाटर लेवल कम होगा तो एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से मोटर्स को, पानी की मोटर को खुद चला देंगे, ठीक है। और पा, जब पानी सफिशेंट पानी पहुंच जाएगा खेत में तो वो पानी की मोटर को खुद बंद कर देंगे। इससे वाटर की एफिशिएंसी भी ज़्यादा, वाटर भी अच्छे से इस्तेमाल होगा, ठीक है। अब जो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है बेसिकली एकेडमी, गवर्नमेंट और फार्मर्स मिलके रिसर्च करते हैं यहाँ पे।
ठीक है। देन उसके बाद ये कुछ इंपॉर्टेंट मेंस के लिए पॉइंट हैं, कुछ डेटा है, विलेजेस ऑफ एक्सीलेंस बनाने का इनका टारगेट है, create ecosystem based on government to government, ठीक है। ये सब आप मेंस के लिए आराम से नोट कर लेना, इनको मैंने हाईलाइट कर दिया, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसे ही इसमें कुछ important points again centre of excellence की बात हो रही है, डिजिटल वर्ल्ड पे बात हो रही है कि डिस्पाइट दिस पेंडेमिक हमने इतना डिजिटल प्रमोशन करा है, दोनों कंट्री ने इतना डिजिटली मिलके काम करा है, हमारी जो रिसर्च हुई है वो डिजिटली इतनी एडवांस हुई है कि हमने बॉर्डर्स का ध्यान नहीं रखा, मतलब मतलब ये जो पेंडेमिक है वो हमारी रिसर्च को अफेक्ट नहीं कर पाया, ठीक है। देन यहाँ पे नोट कर लेना। देन कोविड नाइन्टीन न्यूज़ है, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। ये this data is very important, आप मानो ये डेटा आप बहुत सारी जगह यूज़ कर सकते हो और रेडी टू, बिल्कुल रेडी टू ईट मटीरियल है, इसको बस लिख लो कहीं भी। इस पूरे उसमें बोला जा रहा है कि ओनली थर्टीन परसेंट ऑफ एट लाख मैट्रिक टन्स, ये जो हमने प्रधानमंत्री ये अन्न योजना वाली बात है ना, गरीब कल्याण अन्न योजना वाली जो स्कीम लॉन्च हुई है जिसमें आपको पाँच किलो चावल या गेहूँ दी जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट, उसके साथ एक किलो आपको दाल चना दिया जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। इसमें एक पॉइंट आया है कि आ, जो आठ lakh metric ton free food grain centre के द्वारा स्टेट्स को दिया गया था ताकि वो माइग्रेंट वर्कर्स को फ्री में अनाज दे सकें, उसमें से सिर्फ तेरह प्रतिशत ही फूड डिस्ट्रीब्यूट किया गया है स्टेट्स के द्वारा, ठीक है। इसमें ये सब कुछ डेटा है, ये सब डेटा आप लोग उठा लेना, ठीक है। इसमें ऐसा कुछ भी समझाने का नहीं है, सब डेटा है, जो इंपॉर्टेंट डेटा है वो मैंने हाईलाइट कर दिया है, उसके अलावा आपको कुछ भी इसमें पढ़ने की और ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेटा को मैंने इसमें हाईलाइट कर दिया है, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इसको कहीं भी आप नोट करके रख लेना कि इनएफिशिएंसी ऑफ द स्टेट्स, कि सेंटर से अनाज मिलने के बाद भी वो अनाज हमारे माइग्रेंट वर्कर्स तक नहीं पहुंचा है, उसको डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया गया है, ठीक है। ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ है और बहुत बड़ा क्वेश्चन भी है जो आप मेंस में लिख सकते हो, ठीक है। देन इसमें नीचे आते हैं हम, इसमें एक एलिसा, अच्छा ये एलिसा टेस्ट वगैरह हम ऑलरेडी बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, तो इस पर मैं इस पर बात नहीं करूँगा। इनफैक्ट एंटीबॉडीज़ और एंटीजन्स भी मैं समझा चुका हूँ क्या होते हैं ये, ठीक है। देन इसमें ये भी आईसीएमआर लैब है, इसमें इम्पोर्टेंट कुछ नहीं है। देन आपका इसमें while the COVID nineteen news behaving in a manner right to live, ये पॉइंट आप लिख सकते हो इसमें, ठीक है, कि हाई कोर्ट ने जो आपका वेनसडे जो तेलंगाना गवर्नमेंट ने अपनी टेस्टिंग कम करने का डिसीजन लिया है, तो उस पर हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया है कि यदि आप बेटर स्टेप नहीं लेते हो तो it is against the right to live, जो आर्टिकल नंबर 21 से, संविधान के आर्टिकल 21 से आ, हमें मिलता है right to live, right to life and liberty, ठीक है, आ, वो आप वायलेट कर रहे हो, ठीक है। तो इससे बेटर है आप ये पूरी टेस्टिंग करो, टेस्टिंग को बढ़ाओ, ठीक है, वरना आप आर्टिकल को वायलेट कर रहे हो, इसके ऊपर आपके लिए एक्शन लिया जाएगा, ठीक है।
देन ये कोविड एजी टेस्ट क्या, ये हम ऑलरेडी एंटीजन टेस्ट है बेसिकली, एजी मतलब एंटीजन टेस्ट है, इस पर हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, ठीक है। देन इसमें आप नीचे आओ, इसमें और कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है। हाँ, इम्पॉर्टेंट एक चीज़ यहाँ पे ये नोट कर लेना कि हांगकांग का जो इशू आया है उस पर भारत का क्या रिस्पॉन्स है, ठीक है। अभी तक हमने कहीं नहीं पढ़ा है। इनफैक्ट अभी यूएनएससी में, U N H S R, U N H R C में, United Nations Human Right Council में हमारे इंडिया के जो रिप्रेजेंटेटिव है उन्होंने बोला है कि address the issues properly, seriously and and objectively, ठीक है। Given the large Indian community that makes the Hong Kong special administrative region of China its home, India has been keeping a close watch on the recent development. And agenda 2 आप लोग देख लेना, एजेंडा 2 किस चीज़ से रिलेटेड है, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट आपको ये याद रखना है कि इंडिया ने बोला है कि हम, हम क्लोजली इस पूरी डेवलपमेंट को, इस पूरे जो वहाँ पे हांगकांग में हो रहा है उसको हम क्लोजली वॉच कर रहे हैं और हम सभी अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से ये चाहते हैं कि इस इशू को प्रॉपरली, सीरियसली और ऑब्जेक्टिवली सॉल्व किया जाए, ठीक है। देन यस, जब चाइ-, इंडिया ने ब्लॉक करी तो चाइना भी अब कुछ ना कुछ तो ब्लॉक करेगा। तो चाइना ने जितनी भी इंडियन मीडिया है, जितने भी newspaper हैं, ऑनलाइन newspaper, सबको चाइना के अंदर बैन कर दिया है, ठीक है। देन ये कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट पॉइंट है जिस पे जम्मू कश्मीर में इशू चल रहा है। जम्मू कश्मीर में क्या है कि जो जम्मू कश्मीर स-, प्रशासन है उसने बेसिकली जम्मू कश्मीर का डोमिसाइल जो दूसरी स्टेट्स के लोग हैं उनको भी देना शुरू कर दिया है, जिस पे जम्मू कश्मीर के लोगों ने आपत्ति जताई है, ठीक है। ये सब पॉइंट्स आप मेंस के लिए हैं। इसमें देखो ये सब न्यूज़ आपको कहीं लिखी नहीं मिलेगी, बस ये बड़े पैराग्राफ में से आपको छोटी-छोटी न्यूज़ पढ़ना सीखना पड़ेगा, ठीक है। देन ये कुछ डेटा है कि जो, आ, मिलिटेंट्स जो दो हज़ार, जो, आ, 2020 के पहले छः महीने में जितने भी मिलिटेंट्स मारे गए हैं, ठीक है, उसमें से 90% मिलिटेंट्स बेसिकली लोकल यूथ्स थे, कश्मीर के यूथ्स थे, ठीक है। अब इसमें थोड़े से आप ग्रुप याद रखना, कौन-कौन से टेररिस्ट कश्मीर में, कौन-कौन से टेररिस्ट ग्रुप कश्मीर में ऑपरेट करते हैं। एग्जाम्पल लिखने का काम आएगा आपको मेंस में। हिजबुल मुजाहिदीन, जिसमें मेजॉरिटी हिजबुल मुजाहिदीन के हैं, देन लश्कर ए ताइबा, जैश ए मोहम्मद, ठीक है, देन आई जे एस के ए जी, ए जी एच अल बादर, ठीक है। थोड़े से बस नाम याद रखना है, इंपॉर्टेंट नहीं है, बस मैं मेजरली याद रखना जो मेजर मिलिटेंट, मिलिटेंटिज्म है वहाँ पे वो, आ, इसकी है, हिजबुल मुजाहिदीन की है, ठीक है।
देन इसमें आप नीचे आ जाओ, इसमें सच कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं है। किसी को कोई भी न्यूज़ और इम्पोर्टेंट लगे ना, वो कमेंट कर देना कि ये वाली न्यूज़ इम्पोर्टेंट है, ये वाली न्यूज़ इम्पोर्टेंट क्यों नहीं है, ठीक है। तो बेटर हो जाएगा इसमें ना, थोड़ा सा आप लोगों को क्लियर हो जाएगा इसमें, ठीक। देन ये कि ये वाली न्यूज़ है, Assam announces ordinance allowing land conversion for MSMEs without clearances. इस पे अगेन एनवायरमेंटलिस्ट ने काफ़ी कंसर्न रेस करा है, क्योंकि असम ने एक ऑर्डिनेंस निकाला है जिसके तहत एमएसएमईज अपनी फैक्ट्री कहीं भी लगा सकती है, उनको क्लियरेंसेस लेने की ज़रूरत नहीं है, बस वो एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म दे देंगी, जिस डिक्लेरेशन फॉर्म में वो क्लियरली मेंशन करेंगे कि हमारी जो फैक्ट्री है वो किसी भी खेत खलियान या फिर किसी भी एनवायरनमेंट को नुकसानदायक नहीं पहुँचा रही है, उनको अलग से सरकार से अब एनवायरनमेंट, एनवायरमेंटल क्लियरेंस लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। देन ये आपका रेलवेज प्राइवेटाइजेशन की न्यूज़ है, जिसमें अब एक सौ पच-, वन फिफ्टी वन मॉडर्न ट्रेन चलाई जाएंगी प्राइवेट, अ, प्राइवेट प्लेयर्स की हेल्प से, ठीक है। अगेन इस पर काफ़ी ज़्यादा इशू होने वाला है क्योंकि, अ, रेलवेज़ हमारा बहुत बड़ा एक पब्लिक सेक्टर है, ठीक है। हालांकि इससे एफिशिएंसी तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगी, बट अगेन इससे, अ, जो बहुत सारी जॉब्स पे खतरा आ सकता है क्योंकि प्राइवेटाइजेशन ऑफ जॉब्स हो जाएंगी, ठीक है। देखो इस पूरे ओपिनियन में क्या है, इस पूरे ओपिनियन में इम्पॉर्टेंट ये है कि जहाँ भी आपको लिखना हो कि हाँ ये जो स्कीम आई है आपकी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, ये स्कीम क्या है और इस स्कीम को लाने का फ़ायदा क्या है, ठीक है। तो आप ये मेंशन कर सकते हो कि, आ, जो एफ, जो फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया है उसके पास जो हमारे, जिसके पास जो फूड मटेरियल है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सेस में है। और जैसे कि हमें पता है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के पास जितना भी फूड ग्रेन्स स्टोर रहता है उसमें से 25 से 30% फूड क्रॉप वेस्ट जाता है, ठीक है। तो वो 25 से 30% अब वेस्ट जाने की जगह हम लोग गरीबों को फ्री में बांट रहे हैं, तो आप ये पॉइंट मेंशन कर सकते हो, ठीक है। हालांकि हम जब अर्थव्यवस्था के आधार पर देखेंगे तो हम देख सकते हैं इसमें कि, अ, जो एवरेज कॉस्ट है, जो फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया को एवरेज कॉस्ट आती है, ठीक है, प्रति किलो गेहूं वगैरह को एंड लाने में वो 37.27 आती है, प्रोक्योर करने में, उसको बैग में पैक कराने में, देन ट्रांसपोर्ट करने में, देन उसको ट्रांसपोर्टेशन में हैंडल करने में, उसको स्टोर करने में एंड उसको डिस्ट्रीब्यूट करने में। तो एक किलो चावल की कॉस्ट आती है 37 रुपीज़ और गेहूं की कॉस्ट आती है 26 रुपये। पर हालांकि जब आप इसमें आप कैरिंग कॉस्ट देखोगे, कैरिंग कॉस्ट में एफसीआई को जितना भी उनका एक्सेस ग्रेन होता है, जितना भी उनके पास एक्सेस, अ, अनाज होता है, उसके लिए उनको एक इंटरेस्ट पे करना पड़ता है। गोदाउन्स वगैरह के लिए, जो गोदाउन वगैरह यूज़ कर रहे हैं उसके लिए उनको एक ब्याज देना पड़ता है गोदाउन के मालिकों को, ठीक है, और स्टोरेज चार्जेस भी एक्स्ट्रा देने पड़ते हैं, ठीक है। तो अभी जब आप वो सब कंसीडर करके देखोगे तो हमें टोटल फ़ायदा जो इस पूरी स्कीम से होगा वो लगभग 17,280 करोड़ का होगा, ठीक है। ये आपको इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको इस पॉइंट को सिर्फ ऐसे लिख के, ऐ-, ऐसे करके लिखना है कि, आ, एज पर सम स्टडीज़, कुछ अनुशोध के अनुसार लगभग 25 से 30 प्रतिशत हमारा जो गेहूँ अनाज होता है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के पास, वो हर साल प्रतिवर्ष वेस्ट जाता है। ठीक है, तो हम इस स्कीम के थ्रू वो जो खाना पूरा वेस्ट जा रहा था, जो अनाज वेस्ट जा रहा था, वो हम गरीबों को पहुँचा रहे हैं। ठीक है, देन इसमें ऐसा कुछ नहीं है, ये कुछ मेंस की लाइन है, अगर आपको लिखना हो तो लिख लेना। कोरोना वायरस के रिगार्डिंग में इंटरनेशनल रिलेशन, जिसमें इस पूरे पैराग्राफ में ये बोलते हैं कि instead of focusing on efficiency, सारी कंट्रीज अब सेल्फ सफिशिएंसी की तरफ फोकस कर रहे हैं। जैसे कि जापान है, जापान बोल रहा है कंपनीज, जापान जो है उसने कंपनीज को काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट देने की बात कही है ताकि वो चाइना से शिफ्ट होकर जापान में आ जाएं। ठीक है, इंडिया में तो आपको पता ही है आत्मनिर्भर भारत बोला गया है। देन देन यूएस में भी बाय अमेरिकन के बारे में बात चल रही है। तो अल्टीमेटली सबके सब सेल्फ सफिशिएंसी की बात कर रहे हैं। तो अगर मेंस में आपको कहीं भी लिखना हो कि आ, कि कोरोना वायरस के बाद का फ्यूचर कैसे होने वाला है, तो आप ये कोट लिख सकते हो। यदि आपको ये बोलना है कि जो कंट्रीज़ हैं वो अब इंटरनेशनल ट्रेड प्रमोट करने की जगह कुछ सेल्फ सफिशिएंसी पे बात करेंगे, तो आप एक एग्जांपल वहाँ पे लिख देना। ठीक है, देन ये वाला ओपिनियन बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इस पूरे ओपिनियन में बोला है कि यहाँ पे आ जाओ, ये जो ये वाला केस है, देखो जितने भी केसेस होते हैं ना पेपर टू पॉलिटी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। पश्चिम बंगाल खेत मजदूर समिति versus state of West Bengal, ये 1996 में सुप्रीम कोर्ट ने इसमें जजमेंट दिया था कि जो पेशेंट्स होते हैं उनको बेड अवेलेबल, अगर हॉस्पिटल के पास बेड अवेलेबल नहीं होता तो उनको क्या-क्या रूल्स फॉलो करने हैं उस पेशेंट को किसी और हॉस्पिटल में शिफ्ट कराने के लिए। जैसे हमारा नोएडा में केस हुआ था जिसमें एक प्रेग्नेंट जिसमें एक प्रेग्नेंट लेडी पूरी रात बारह हॉस्पिटल्स में घूमी थी और फाइनली उसकी डेथ हो गई थी, क्योंकि क्योंकि हॉस्पिटल्स के पास बेड नहीं थे, उन्होंने उसको फिर मना कर दिया था कि हमारे पास बेड ही नहीं है तो आप किसी हॉस्पिटल किसी और हॉस्पिटल में जाओ। तो यही केस हुआ था 1992 में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि यदि कोई भी हॉस्पिटल इमरजेंसी के टाइम पे किसी को भी ट्रीटमेंट से मना करता है तो आर्टिकल 21 के खिलाफ है। ठीक है, और ये कुछ गाइडलाइन ली थी कि यदि पेशेंट काफ़ी ज़्यादा बीमार है, ठीक है, और अगी और आपको उसको और आपके पास यदि यदि कैपेसिटी नहीं है, बेड्स नहीं है, तो आप उसको ट्रांसफ़र नहीं करोगे, चाहे उसको आप स्ट्रेचर पर लिटा के रखो या फिर आप उसको फ्लोर पे बिठा के रखो, बट उसको आप अपने पास ही रखोगे, फ्लोर पे आप उसको अपने हॉस्पिटल में ही रखोगे, उसको आप फ्लोर पे ही ट्रीटमेंट दोगे, ग्लूकोज वगैरह जो भी चढ़ाना है आपको, फर्स्ट एड आप दोगे, आप क्लियरली मना नहीं कर सकते हो। ठीक है, और ये एक और इन्होंने बोला था सुप्रीम कोर्ट ने कि एक central bed bureau basically setup किया जाना चाहिए, जो एक सेंट्रल बॉडी होगी। यदि किसी हॉस्पिटल के पास इमरजेंसी पेशेंट्स के लिए बेड अवेलेबल नहीं है तो वो सेंट्रल बेड ऑफ ब्यूरो से कांटेक्ट करेंगे और पता करेंगे कि आसपास किस हॉस्पिटल में बेड अवेलेबल है। जैसे कि दिल्ली की गवर्नमेंट ने कोरोना ऐप बेसिकली लॉन्च करा है, जिसमें आप देख सकते हो कि किस हॉस्पिटल में कितने बेड वेकेंट हैं। तो बेसिकली ये काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है, क्योंकि इमरजेंसी में बेसिकली पेशेंट्स को कैरी करना बहुत ज़्यादा मेंटल स्ट्रेस होता है, क्योंकि क्योंकि जान पे खतरा होता है बेसिकली। ठीक है, देन ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, ये पॉइंट आप नोट कर लेना इसमें। तो ये वाला बेसिकली ये केस आपको याद रखना है, आपको मेंस के पर्पज़ से बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, पश्चिम बंगाल खेत मजदूर समिति versus state of West Bengal case, इसमें सुप्रीम कोर्ट की क्या क्या गाइडलाइंस थी जिसके तहत उन्होंने सेंट्रल बेड ब्यूरो सेटअप करने के लिए सजेस्ट किया था। देन एक्सप्लेन्ड अगेन मैंने बोला एक्सप्लेन्ड एक बार कोशिश करो कि पूरा पढ़ लो, ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ही सेलेक्टिव, बहुत ही रिसर्च करके लोग लिखते हैं। हालांकि ये वाला पूरा पोर्शन इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, बट एक बार फिर भी गो थ्रू हो जाना। देन इसमें कुछ पॉइंट है कि वाई हुआई जेड टी ई जो जिसको यूएस ने थ्रेट डिक्लेयर करा है वो एज अ थ्रेट क्यों है, ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप लोग इसको देख लेना, मैंने हाईलाइट कर दिया है। ठीक है, ये हाईलाइटेड पेपर का डिस्क्रिप्शन में आपको आ, का लिंक आप सॉफ्ट कॉपी डाउनलोड कर सकते हो, मैं इसको डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भेज दूंगा इसका। ठीक है, अच्छा ये जो ये वाला वर्ड है ना बैकडोर, ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा। इसमें एक बैकडोर वर्ड था, एक तो ये रहा नो नो बैकडोर एग्रीमेंट और एक इधर है आपका बैकडोर एग्रीमेंट। बैकडोर बेसिकली होता है कि जब कंपनीज, जैसे कोई चाइनीज़ कंपनीज, जैसे आ, कोई भी कंपनी हमारे इंडिया में ऑपरेट कर रही है, तो इंडियन कंज्यूमर्स का डेटा बेसिकली जब चाइना को पीछे के रास्ते मतलब छुपके से प्रोवाइड करती है जिससे भारतीय सरकार को पता ना चले, उसको बोलते हैं बैकडोर। ठीक है, देन उसके बाद आपका ये है जो हांगकांग में लॉ पास हुआ है, इस पर हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। इस लॉ के अकॉर्डिंग बेसिकली पहली बार इस लॉ में इस पहली बार कोई चाइना का मेनलैंड लॉ जब से 1997 से जब से हांगकांग को इंग्लैंड ने चाइना को दिया है, उसके बाद से पहली बार चाइना ने कोई लॉ ऐसा पास करा है जो हांगकांग पे एप्लीकेबल होगा। ठीक है, बेसिकली हांगकांग इशू चल रहा है बहुत टाइम से डेमो वो, ठीक है, आ, तो इसमें इस लॉ के तहत क्या है कि यदि कोई भी आप ऐसी घटना करते हो जिससे सिसेशन, सबवर्जन, टेररिज्म या collusion with foreign forces with, तो आपको उम्र कैद तक की सज़ा हो सकती है। ठीक है, और जो आपके खिलाफ जितना भी केस चलेगा वो अब चाइना के मेन लैंड में चलेगा, हांगकांग में नहीं चलेगा। आपको बीजिंग लाया जाएगा और बीजिंग में ही आपके ऊपर केस चलेगा। ठीक है, ये एक basically one country two system के खिलाफ है।
ठीक, देखो अब मैं यहाँ पे ना आपको कोर इश्यूज़ नहीं समझा सकता हूँ, कोर इश्यूज़ हम ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस में बात कर चुके हैं, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को ये वन कंट्री टू का one country two systems formula पता होगा क्या होता है, ठीक है। नहीं पता तो आप क्लासरूम वीडियोस हमारी ले लेना, ठीक है, उनमें आपको इजीली एक्सप्लेन किया जाएगा। अब जैसे ये वर्ड है एम्पीफेटाइन, से एक बेसिकली ड्रग होता है, ठीक है, जिसको सीरिया में I S I S के द्वारा बनाया जाता है और वो इस ड्रग को बेच के अपने आ, जो मंसूबे होते हैं उनके लिए फंड जमा करता है, ठीक है। तो ये आप थोड़ा सा प्रीलिम्स के पर्पज़ से याद रखना, ठीक है। ये कुछ जीएसटी का डेटा है कि इस पूरे कोविड नाइन्टीन के टाइम पे जीएसटी में लगभग इकतालीस प्रतिशत की गिरावट आई है, ठीक है। जब भी कोविड इफेक्ट्स कहीं भी लिखने होंगे तो आप ये पॉइंट वहाँ पे लिख सकते हो, ठीक। Then RBI ने N B F Cs, non banking finance companies और हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज़ में लिक्विडिटी मैनेज करने के लिए बेसिकली एक स्कीम निकाली है। उस स्कीम के तहत क्या है कि एक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया एक बेसिकली स्पेशल पर्पस व्हीकल यानी कि स्पेशल कंपनी क्रिएट करेगा जिसका नाम होगा एस एल एस ट्रस्ट। वो एस एल एस ट्रस्ट क्या करेगी, जितने भी आपके एन बी एफ सीज़ को शॉर्ट समय के लिए यानी तीन महीने के लिए जो भी इनको पेमेंट चाहिए होगा तो वो पेमेंट एक कमर्शियल पेपर पे, कमर्शियल पेपर और जितने भी शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनके थ्रू, आ, उनके थ्रू इशू कर देगी और उनको एन बी एफ सीज़ और हाउसिंग फाइन हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज़ को पैसा दे देगी, ठीक है। परंतु ये तीन महीने तक ही है और इसमें आप सिर्फ सितंबर 2020 तक ही आप इशू करा सकते हो, उसके बाद से फिर आप इन लोगों से पैसा वसूलना स्टार्ट कर दोगे। तो बेसिकली इस पूरी स्कीम का ऑब्जेक्टिव है कि ये जो शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी यानी तरलता, तरलता की जो कमी आती है इन लोगों को, नॉन बैंकिंग गैर गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान जो हैं आपके, गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान जो हैं आपके, जो इनको तरलता की कमी आती है बेसिकली शॉर्ट टर्म यानी लघु समय के लिए, उसको पूरा करने के लिए आरबीआई ने ये स्कीम निकाली है, ठीक है। देन इसमें आपका है कि मेकर्स, ये एक इंपॉर्टेंट रूल है, ठीक है। इस एक रूल के अकॉर्डिंग किसी भी मेडिकल डिवाइस या फिर प्रोडक्ट्स की एमआरपी को आप एक प्रतिवर्ष में दस प्रतिशत से ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं कर सकते हो, ठीक है। देन ये प्रीलिम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए, प्रीलिम्स के लिए स्टेटमेंट थोड़ा सा याद रखना, ठीक है। इस स्कीम का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। बेसिकली इस पूरे स्कीम का पर्पस यही है, एक तो आपको कमर्शियल पेपर्स पता होने चाहिए क्या होता है, ठीक है, एनसीडीज़ पता होने चाहिए क्या होता है। कमर्शियल पेपर्स बेसिकली होता है कि जब भी कंपनी को, किसी भी कंपनी को मार्केट से पैसा उठाना होता है तो एक टाइप का प्रॉमिस एक पेपर पे लिख के दे देता है कि आप मेरे को दस हज़ार करोड़ रुपए दो, मैं आज से तीन महीने बाद आपको दस परसेंट के ब्याज पे वापस कर दूंगा। तो इसी टाइप के कमर्शियल पेपर होता है। तो मैं सभी स्टूडेंट से ये एक्सपेक्ट करता हूँ कि आपको कमर्शियल पेपर पता होंगे क्या होते हैं, और नहीं पता है तो इनको प्लीज़ आप गूगल कर लेना। ये स्टैटिक कंसेप्ट है, हमारी इकोनॉमिक की क्लासेस में ये सारे कंसेप्ट डिस्कस किए गए हैं, ठीक है। या फिर आप डायरेक्टली क्लासरूम क्लास प्रोग्राम की वीडियो ले लेना, ठीक है। देन यस, ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। जैसे कि हमें पता है कि जितने भी हमारे हमारा जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। पूरे ग्लोबल में, पूरे ग्लोबल ट्रेड में इंडियन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री का 45% शेयर आता है, ठीक है, एक्सपोर्ट्स वगैरह में। पर इम्पॉर्टेंट है कि जो ये फार्मास्यूटिकल दवाई बनाने के लिए जो केमिकल्स आते हैं हमारे पास, ए पी आईज़ आते हैं, ये हम चाइना से इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। और इस पूरे लॉकडाउन के समय में और इस पूरे इशू के बाद चाइना के साथ जो इशू चल रहा है हमारा, ये एक इंपॉर्टेंट ड्रग है हेपारिन, नाम याद रखना। ये बेसिकली क्या होता है, उन हार्ट पेशेंट्स को दिया जाता है जब ब्लड को पतला करना होता है, ताकि ब्लड का फ्लो बॉडी में कंटिन्यूस बना रहे, ठीक है। तो ये हेपारिन दिया जाता है। इनफैक्ट ये ये वाली जो दवाई है कोविड नाइन्टीन के समय भी डॉक्टर्स ने कुछ इमरजेंसी पेशेंट्स को देने के लिए अलाउ कर रखा है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे कोविड पेशेंट्स हमारे हार्ट अटैक से भी मर रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली क्या है कि एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग डॉक्टर ने बोला है कि लगभग इस पूरे लॉकडाउन के समय में और चाइना के साथ इशू होने के बाद 211% की इन आ, इस दवाई की एपीआई में इंक्रीज़ हुआ है। तो अल्टीमेटली दवाई के रेट बढ़ जाएंगे, ठीक है। दूसरा है कि as per pharmaceutical association API cost imported from China and use to make essential medicine have on average, लगभग सभी दवाइयों के जो हम चाइना से ए पी आईज इंपोर्ट कर रहे हैं, यानी रॉ मटेरियल जो हम चाइना से इंपोर्ट कर रहे हैं दवाई बनाने के लिए, उसमें पच्चीस से पैंतीस, बीस से पैंतीस प्रतिशत की इंक्रीज़ हुआ है, बीस से पैंतीस प्रतिशत, ठीक है, उसमें 20 से 35% इंक्रीज़ हुआ है। तो ये कॉज ऑफ कंसर्न है, क्योंकि हमें ए पी आई देखो एसेंशियल मेडिसिन है सबसे पहले तो, तो इनकी कमी नहीं होनी चाहिए। पर ऊपर से आप लॉ अकॉर्डिंग लॉ के अकॉर्डिंग आप एम आर पी से 10% से ज़्यादा पूरे साल में कॉस्ट इंक्रीज़ नहीं कर सकते हो। तो अल्टीमेटली कंपनीज़ को, तो इससे कंपनीज़ को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है, तो कंपनीज़ ने इशू रेज करा है, ठीक है। अब मैं अब देखो ये एसेंशियल मेडिसिन है, बहुत ज़रूरी मेडिसिन है, इनफैक्ट कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स को भी दी जा रही हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप ये चीज़ देख सकते हो। देन वर्ल्ड बैंक ने हमारे एम एस एम ईज़ के लिए एक स्कीम लॉन्च करी है, जिसके तहत उसने हमें साढ़े सात सौ मिलियन डॉलर की फंडिंग सपोर्ट दिया है। प्रोग्राम का नाम है आपका M S M E emergency response programme. Prelims के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और मेंस के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, क्योंकि एम एस एम ईज़ जितने भी हैं हमारे मेंस के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। तो ये स्कीम याद रखना, M S M E emergency response programme को हमने वर्ल्ड बैंक के साथ स्टार्ट करा है, जिसके तहत एम एस एम ईज़ को, एम एस एम ईज़ को क्रेडिट देने के लिए, उनको फंड्स देने के लिए वर्ल्ड बैंक ने हमें साढ़े सात सौ मिलियन का काफ़ी आसान दरों पे लोन, लोन दिया है, ठीक है। ये जो प्रोग्राम है basically it will help in funding, improving the funding capacity of स्मॉल फाइनेंस बैंक्स और एन बी एफ सीज़। ये स्मॉल फाइनेंस बैंक और एन बी एफ सीज़ को बेसिकली एक टाइप की सरल तरलता प्रदान करेगा, उनको एक लिक्विडिटी प्रदान करेगा जिसके जिससे वो एम एस एम ईज़ को आसानी से लोन दे सकें। क्योंकि एम एस एम ईज़ में मेन इशू है हमारा कि उनको क्रेडिट आसान दरों पे अवेलेबल नहीं होता है। ठीक है, तो आज के लिए हमारी इतनी ही न्यूज़ है। ठीक है, और कुछ इस इम्पॉर्टेंट नहीं है। हालांकि आप लोग बिल्कुल ये चीज़ याद रखना कि इस पूरे वीडियोस का, इस पूरे Art of Reading Programme का मेन ऑब्जेक्टिव है आपका कि आप पेपर पढ़ना सीख जाओ। मैं आप लोगों को पॉइंट टू पॉइंट न्यूज़ नहीं बता सकता हूँ, point to point explain, concept explain नहीं कर सकता हूँ। ठीक है, थैंक यू। कोई भी डाउट होता है तो आप डायरेक्टली कमेंट कर सकते हो, मेल कर सकते हो और डायरेक्टली इंस्टीट्यूट में आप कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो। Thank you.